हो। तो फ्रेंड्स, इस छोटे से टुकड़े का Reuse करते हैं और देरी ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए।
देखिए ये छोटा सा टुकड़ा है, ट्वेल्व बाय सेवन इंच का है। देख देख ही सकते हैं कितना छोटा सा है। अब क्या बनेगा इसका। फिर मैंने इसी के नाप से फोम और कॉटन का अस्तर ले लिया, फिर ले लिया इस तरीके से क्विल्ट कर लिया। देखिए आप इस छोटे छोटे टुकड़ों से बहुत कुछ बना सकते हैं और यहाँ पे भी हम सिंपल सा यूनिक सा बना रहे हैं। तो क्विल्ट हमने कर लिया, फिर जो एक्स्ट्रा स्पंज जो दिख रहा है वो हमने कट कर लिया। फिर एक अस्तर का कपड़ा ले लिया है, कॉटन का है, आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, पुराना कपड़ा भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे ना इसे फोल्ड कर लीजिए ऐसे, ठीक है। फोल्ड करने के बाद आप यहाँ से ऐसे राउंड कर लीजिए ऊपर से कॉर्नर से। राउंड करने के बाद ये जो अस्तर है उसका देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, 2.5 इंचेस पे ऐसे मार्क कर लीजिए। फिर यहाँ पे कट लगा लीजिए। कट लगाने के बाद आप एक जिप लीजिए और इसे ऐसे उल्टी रखें, स्टिच करें और यहाँ पे कर दीजिए प्रेस स्टिच। प्रेस स्टिच करने के बाद यहाँ पे स्टिच करें, फिर करें प्रेस स्टिच। और ये जो मेन पार्ट है इसके ऊपर आपको ऐसे रख देना है, देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे स्टिच कर लीजिएगा इस तरह। देखिए ऐसे आपको रख के स्टिच करना है, ऊपर की ओर से आपको स्टिच नहीं करना है, लेकिन ये पूरे राउंड में स्टिच करना है। थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक हो गई थी, लेकिन आप गलती मत करना। जो मैंने गलती की है वो ज़रूरी नहीं है आपको भी करनी है। ऊपर से आपको स्टिच नहीं करना है, पूरे राउंड में करना है। और देखिए जो राउंड है ना वो वहाँ पे आपको नोचिस लगाने हैं, जिससे ये सीधा करोगे तो अच्छी सी फिनिशिंग आएगी। तो ये फिनिशिंग हो गई। अब आप क्या करें, इसे ना ऐसे फोल्ड करें और यहाँ पे स्टिच लगा लीजिए। और उससे पहले यहाँ पे आप कोई भी लेस को ले सकते हैं और यहाँ पे अटैच कर लीजिए और फिर आपको फोल्ड करके स्टिच करना है। अब यहाँ पे फोर इंचेस पे आपको मार्क करना है। फोर इंचेस पे मार्क करके सेंटर में स्टिच कर लीजिएगा। और फिर ये छोटे छोटे दो टुकड़े हैं 2.5 बाय फोर इंचेस के, जिसे आपको लेने हैं। और यहाँ पे हमने अस्तर भी ले लिया है, तो इसे स्टिच करके आपको जोड़ लेना है।
और जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लीजिएगा और यहाँ से इसे कर लीजिए सीधा। तो दोनों हमने सेम वही तरीके से कर लिया है। अब आपको क्या करना है, सेंटर में मार्क कीजिए, इसे ऐसे फोल्ड करें अंदर की ओर और यहाँ पे स्टिच करें। तो ये हो गया हमारा। इसे आपको यहाँ पे ऐसे स्टिच करना है, देखिए यहाँ तक सेंटर से आपको फोर इंचेस पे जहाँ पे मार्क किया था वहाँ पे ऐसे स्टिच करते जाना है, ऐसे फोल्ड करते हुए इस तरीके से आपको स्टिच करना है। सेम वही तरीका आपको दूसरी साइड लेना है। और देखिए दोनों साइड हमारा अटैच हो गया, एक पॉकेट है और बड़ा सा पेस वाला पॉकेट यहाँ पे है। अब हम यहाँ पे मैग्नेट बटन अटैच कर देंगे। आप यहाँ पे वेलक्रो भी लगा सकते हैं, आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है वो लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम मैग्नेट बटन लगाएंगे, यहाँ पे ब्लेड लगा के इसे दोनों तरफ पुश कर देंगे। सेम वही तरीका हमें ऐसे चौक को मार्क करके अटैच करके यहाँ पे दूसरा मैग्नेट बटन लगा देना है। और देखिए ये कितनी प्रीटी सी बन गई छोटे से टुकड़े से। आपको लग रहा है कितना लुक अच्छा आ रहा है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक शेयर और SUBSCRIBE जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।